DAV class 8 social science chapter 11 the first war of independence 1857। इस वीडियो में हम इस चैप्टर का सॉल्यूशन करेंगे। डियर स्टूडेंट्स, आपने वीडियो को कंप्लीट देखना है और कमेंट करके बताना है कि आपको वीडियो कैसा लगा। तो शुरू करते हैं इसका सॉल्यूशन। और सॉल्यूशन करने से पहले अगर किसी स्टूडेंट ने इस चैप्टर का एक्सप्लेनेशन वीडियो नहीं देखा है तो सबसे पहले वो एक्सप्लेनेशन वीडियो देख लें। मैंने चैनल पर कंप्लीट चैप्टर, सभी चैप्टर Class 8 के करवा रखे हैं, तो आप प्लेलिस्ट चेक कीजिए, आपको सभी चैप्टर मिल जाएंगे। तो शुरू करते हैं इसका सॉल्यूशन। सबसे पहले हमारे पास है समथिंग टू नो का ए पार्ट है, tick the correct option. Correct option पे हमने टिक करना है। फर्स्ट क्वेश्चन है इसका, the revolt of 1857 started on. जो रिवॉल्ट था 1857 वो कब शुरू हुआ, उसकी डेट बतानी है हमें। तो वो शुरू हुआ था मई 10 1857। तो क्या तारीख थी? 10 मई थी उस दिन। सेकंड क्वेश्चन है, Mangal Pandey belong to which one of the following places. जो मंगल पांडे था वो किससे बिलोंग करता था, किस प्लेसेस से बिलोंग करता था? झांसी, हैदराबाद, ग्वालियर, बैरकपुर। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा बैरकपुर। ठीक है, वो बैरकपुर से बिलोंग करता था। थर्ड है, who took over the governance of India from the East India Company after the 1857 revolt. 1857 के रिवोल्ट के बाद ईस्ट इंडिया कंपनी से गवर्नेंस किसने ले ली थी? तो the British parliament, the queen, the viceroy, the governor general. तो इसका सही आंसर होगा द क्वीन। तो इसका सही आंसर है द क्वीन। फोर्थ है हमारे पास, the British army was reorganised after the revolt of 1857 to. जो ब्रिटिश आर्मी थी उसको दोबारा से एक तरह से बनाया गया। तो 1857 का जो रिवोल्ट था उसके बाद क्यों बनाया गया था? Annex the Indian state, ruthlessly conquer Indian rulers, give more powers to East India Company, prevent future revolt. तो भविष्य में कोई दोबारा से रिवोल्ट ना हो, कोई विद्रोह ना हो, इसके लिए रीऑर्गेनाइज किया गया था ब्रिटिश आर्मी को। तो इसका सही आंसर होगा डी। फिफ्थ है, the practice of looking down upon the black is known as. जो काले लोग हैं उनको ए, मतलब नीची नज़र से देखना या उनको कम देखना, ठीक है, उनको छोटा समझना, तो इस प्रैक्टिस को क्या कहते हैं? Religions, racial law, racial discrimination, imperialism. तो इसका सही आंसर होगा रेशियल डिस्क्रिमिनेशन।
तो हमने ए पार्ट इसका कंप्लीट किया। अब हम करते हैं इसका पार्ट बी। पार्ट बी में हमारे पास है फर्स्ट फिलिंग द ब्लैंक्स है the first war of independence is also known as. जो फर्स्ट वार ऑफ इंडिपेंडेंस था उसको क्या कहते हैं? उसको ये भी कहते हैं सिपोय, जिसको हिंदी में सिपाही कह देते हैं, सिपोय म्यूटनी ऑफ 1857, इसका ये दूसरा नाम है। सेकंड है द ब्रिटिश कंसीडर्ड देमसेल्फ, जो ब्रिटिश थे वो अपने आप को क्या समझते थे? वो अपने आप को सुपीरियर समझते थे, अपने आप को जो इंडियन थे उनसे बेहतर समझते थे, उनसे ज़्यादा अच्छा समझते थे, तो इसका आएगा सुपीरियर्स। थर्ड है Bahadur Shah Zafar was exile to. Bahadur Shah Zafar को कहाँ भेज दिया गया था, कहाँ जेल में भेज दिया गया था? तो वो जगह थी रंगून, जो बर्मा में है, ठीक है, बर्मा देश है जो। फोर्थ है Rani Lakshmibai wanted her lost kingdom. जो रानी लक्ष्मीबाई थी वो अपना जो लॉस्ट किंगडम था, जो उसका राज्य था, उसको दोबारा लेना चाहती थी। फिफ्थ है द डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स, ठीक है, इसका आएगा लैप्स। किसकी नीति? लैप्स की जो नीति थी, created resentment among Indian rulers. इसने जो लैप्स की डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स थी, उसने जो रूलर थे, इंडियन रूलर थे, राजा थे, उन, उनके, उनमें क्या भर दिया? गुस्सा भर दिया, आक्रोश भर दिया, ठीक है, यानी कि वो नाराज हो गए इस नीति से, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स से। तो हमारा बी पार्ट भी कंप्लीट हुआ। अब हम करते हैं इसका पार्ट सी। पार्ट सी में हमारे पास है ट्रू और फॉल्स। फर्स्ट है Bahadur Shah Zafar was proclaimed the Shahenshah Hindustan. जो बहादुर शाह जफर था उसको शहंशाह हिंदुस्तान बना दिया गया, तो ये आएगा ट्रू। सेकंड है at Kanpur the revolt was led by Begum Hazrat Mahal. Kanpur से जो रिवोल्ट का नेतृत्व किसने किया? बेगम हजरत महल ने किया, तो ये आएगा फॉल्स, उसने नहीं किया था। थर्ड है the British followed a policy of racial discrimination, तो ये आएगा ट्रू। फोर्थ है the regiment of Meerut revolted on May 10 1857, तो ये आएगा ट्रू। ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन भी यही था। A secretary of state was appointed to look after the governance of England, तो ये आएगा फॉल्स। तो ये हमारे पास, अ, हमने कर लिया इसको, ए बी और सी पार्ट हमने इसका कर लिया। अब हम इसका डी और ई पार्ट करेंगे। और डी और ई पार्ट करने से पहले डियर स्टूडेंट मैं आपको बता दूं कि आपने प्लेलिस्ट को किस तरह से चेक करना है। चैनल पर आपको सभी सब्जेक्ट के वीडियोस मिल जाएंगे आप प्लेलिस्ट चेक कीजिए, ठीक है। और प्लेलिस्ट किस तरह से चेक करना मैं आपको जल्दी से बता रहा हूँ। आपने यूट्यूब पे सर्च करना है EduMagnet. जैसे ही आप यूट्यूब पे सर्च करोगे, यूट्यूब जो बार सर्च बार होता है, जैसे उस पर आप EduMagnet सर्च करेंगे आपको इस तरह से चैनल का आइकन दिखाई देगा। आपने इस चैनल के आइकन पे यहाँ पे टैप करना है। जैसे ही आप यहाँ पे टैप करोगे आपको इस तरह से दिखाई देगा, ठीक है, इस तरह से आपको दिखाई देगा। तो आपको video, home, videos, short, live, playlist, ठीक है, वीडियो पे टैप करोगे आपको चैनल पर जितने भी वीडियोस हैं दिख जाएंगे। प्लेलिस्ट पे टैप करोगे आपको subject wise, class wise playlist मिल जाएगी, तो ठीक है। तो इस तरह से आपने प्लेलिस्ट को चेक करना है। अब हम इसका करते हैं question number D and E. तो क्वेश्चन नंबर डी है answer the following question in brief. Question 1 है the revolt of 1857 was landmark in the history of Indian struggle for independence, justify the statement with any three argument. तो आप इसको नोट डाउन कर सकते हैं। मैंने जो एक्सप्लेनेशन वीडियो है उसमें सारा चैप्टर करवा रखा है, तो आप उसको एक बार ज़रूर देख लें। उसका लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में और प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर 1 आप इसका आंसर नोट डाउन कर लीजिए। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर 2, इसको भी आप नोट डाउन कर लीजिए। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर 3, फिर है क्वेश्चन नंबर 4, डी का क्वेश्चन नंबर 4 है ये। फिर डी का क्वेश्चन नंबर 5। उसके बाद हमारे पास question number E, question number E का फर्स्ट है describe the course of revolt of 1857, तो आप इसको नोट डाउन कर सकते हैं। उसके बाद हमारे पास है क्वेश्चन नंबर 2, ये ई का क्वेश्चन नंबर 2 है, तो आप इसको नोट डाउन कर लीजिए। उसके बाद है question number 3, what step did the British take to, uh, तो इसको आप नोट डाउन कर सकते हैं। मेरा क्वेश्चन नंबर 4, और लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 5, तो इस तरह से इस चैप्टर का सॉल्यूशन कंप्लीट हुआ। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।